तो सत्ता के इस महासंग्राम में एक तरफ के सैनिकों के चेहरे कम से कम साफ हो चले हैं। Madhya Pradesh में 24 चेहरे साफ हो गए, कौन सैनिक कहां से लड़ेगा। और Chhattisgarh में 11 के 11 चेहरे साफ कर दिए गए। BJP ने lok sabha चुनाव के लिए पहली सूची जारी कर दी। Madhya Pradesh की 24 lok sabha सीटों के प्रत्याशियों का ऐलान। विदिशा से मौका मिला शिवराज सिंह चौहान, गुना से ज्योतिरादित्य सिंधिया। एक बात और, छिंदवाड़ा, इंदौर, उज्जैन, बालाघाट और धार, इन जगहों के लिए प्रत्याशी अभी घोषित नहीं किए गए हैं। Chhattisgarh की सभी 11 सीटों के लिए BJP ने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी। सरोज पांडे को मौका मिला, चिंतामणि महाराज जो कुछ समय पहले कांग्रेसी थे, उससे पहले BJP के थे, उन्हें फिर से मौका मिला है। विजय बघेल समेत कई नेताओं के नाम शामिल हैं, यह तय था, News18 आपको बताता चल रहा था। कोरबा से सरोज पांडे को BJP ने उम्मीदवार बनाया है। सरगुजा से चिंतामणि महाराज को जिम्मेदारी दी गई है और दुर्ग से विजय बघेल BJP का चेहरा होंगे। तो Chhattisgarh के 11 चेहरे साफ, Madhya Pradesh के 24 चेहरे साफ, 5 पर अभी ब्रेक है। तो Madhya Pradesh की अब बात कर ली जाए, सबसे पहले Madhya Pradesh में जो लिस्ट जारी हुई है उसमें बड़े ट्विस्ट हैं। क्या कुछ उसमें खास है वो हम आपको बताते चलते हैं। 24 सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान हुआ है। खास बात यह कि 6 मौजूदा सांसद, इनके नाम पर कैंची चल गई, यानी टिकट कटे हैं। 5 सीटों पर उम्मीदवार भी बदले गए हैं। 4 महिलाओं को प्रत्याशी बनाया गया है। यह स्थिति है जो आज 24 सीटों पर ऐलान हुआ है। इसके अलावा 6 मौजूदा सांसदों के, जैसे हमने कहा, टिकट काटे गए हैं, 5 पर चेहरे बदले गए हैं। महिलाओं को मौका दिया गया है, 4 महिलाओं को मौका दिया गया है। यह हम Madhya Pradesh की बात कर रहे हैं। Madhya Pradesh में किस तरह की स्थितियां हैं वो हम आपको बता रहे हैं। आ, कई जो सांसद हैं वो रिपीट भी हुए हैं, कई हारे हुए जो विधायक थे उन्हें मौका भी मिला है, यह भी खास बात है। लेकिन BJP ने जो ये लिस्ट जारी की है, कई आधार हैं इसके। अलग अलग एजेंसी के सर्वे करवाए गए, BJP ने अपने सर्वे किए थे। इसके अलावा नमो ऐप, नमो ऐप के जरिए सर्वे मंगवाया गया था, लोगों से सीधे डायरेक्ट पूछा गया था। इस तरह से ये एक सौ पंचानवे सीटों का ऐलान आज हुआ। उसमें Madhya Pradesh की 24 है, Chhattisgarh की 11 है। Madhya Pradesh की जो 24 है उन्हें हम डिकोड करने की कोशिश कर रहे हैं कि 5 सीटों पर उम्मीदवार बदले गए हैं, 4 महिलाओं को प्रत्याशी बनाया गया। एक बात और जान लीजिए, एक सांसद ऐसा भी जिससे विधायक का चुनाव लड़वाया गया, फग्गन सिंह कुलस्ते, वो हार गए, बावजूद उसके उन्हें मंडला लोकसभा सीट से मौका दिया गया है। यह सबसे जो ट्विस्ट है, लिस्ट का जो ट्विस्ट वो है। Chhattisgarh की अब बात कर ली जाए, यहां भी BJP ने 11 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। सभी 11 सीटों पर उम्मीदवार घोषित कर दिए गए हैं। चार मौजूदा सांसदों का टिकट कटा है और सात नए चेहरे हैं जिन पर दांव लगाया गया। खास बात, तीन महिला प्रत्याशियों को टिकट दी गई है। ये जो एक बात है, 11 सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान, चार मौजूदा सांसदों का टिकट काट दिया गया है, जबकि सात नए चेहरे ऐसे हैं जिन पर दांव लगाया गया है। तीन महिला प्रत्याशियों को भी टिकट दिया गया है। अगर ओवरऑल देखा जाए तो तकरीबन 28 महिलाएं, एक सौ पंचानवे में 28 महिलाओं को मौका, और परसेंटेज अगर आप इसका निकालने की कोशिश करेंगे तो ये 15 फीसद के आसपास बैठेगा। महिलाओं को मौका दिया जाएगा, ये पहले साफ कर दिया गया था। Chhattisgarh की बात कर ली जाए तो तीन महिला प्रत्याशियों को टिकट दिया गया है। एक में से, इसमें से कद्दावर नेता है सरोज पांडे। हालांकि उनकी राजनीति ज्यादातर राष्ट्रीय स्तर पर उन्हें जिम्मेदारियां मिली। दुर्ग के, दुर्ग से वो सांसद भी रह चुकी हैं, राज्यसभा की भी मेंबर रह चुकी हैं। अब उन्हें कोरबा की जिम्मेदारी दी गई है। अब वापस Madhya Pradesh की बात करेंगे, उन मौजूदा सांसदों की जिनका टिकट काटा गया है और उनकी जगह किसी और को टिकट दिया गया है। कौन से वो सांसद हैं जिनके टिकट काटे गए हैं और किन्हें टिकट दिया गया है, वो हम आगे आपको बताएंगे। उसकी तैयारी दरअसल चल रही है। इन सबके बीच ये जान लीजिए कि वीडी शर्मा साहब क्या कह रहे हैं।
BJP प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा जी हमारे साथ हैं। भाई साहब, खजुराहो से एक बार फिर आप चुनाव मैदान में।
मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का, माननीय अमित शाह जी का धन्यवाद करता हूं हृदय से कि मुझे पुनः खजुराहो लोकसभा की जनता की सेवा करने का और बुंदेलखंड की जनता की सेवा करने का अवसर माननीय प्रधानमंत्री जी ने, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने, अमित शाह जी ने दिया है। पूरे केंद्रीय नेतृत्व का मैं हृदय से धन्यवाद करता हूं। और आज 24 की 24 सीटें जारी हुई हैं। माननीय शिवराज सिंह चौहान विदिशा से, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी गुना शिवपुरी से, उनकी पुरानी सीट है। इसलिए इस बार हम पूरे नेतृत्व का बधाई के साथ और धन्यवाद करते हुए आगामी समय में इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी 29 की 29 सीटों पर परचम फहराएगी और छिंदवाड़ा भी हम प्रचंड बहुमत के साथ इस बार जीतेंगे।
जहाँ जहाँ उम्मीदवारों की दृष्टि से
छिंदवाड़ा होल्ड है अभी
जल्दी होगा।
निर्णय करना थे वह सब निर्णय बहुत अच्छे हुए और मेरी अपनी ओर से सबको बधाई।
और मिशन 2024 के लिए सभी उनतीस सीटें और किस तरह का चुनाव मैदान?
ने कहा कि जो जड़ी बूटी है 370 वोट हर बूथ पर बढ़ाना। भारतीय जनता पार्टी डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के बलिदान धारा 370 के लिए जो हुआ तो 370 वोट हर बूथ पर बढ़ाने का संकल्प भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का है। मध्य प्रदेश के अंदर 10% वोट शेयर 370 हर बूथ पर बढ़ाना, यही हमारी कुशल रणनीति के साथ हम माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में इस बार हर बूथ पर चुनाव लड़ेंगे और हर बूथ पर जीतेंगे।
BJP ने मध्य प्रदेश की 29 में से 24 सीटों पर प्रत्याशी घोषित कर दिए।
देखिए, प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा जो बता रहे थे कि प्रदेश की सभी 29 सीटों पर पार्टी जीत हासिल करेगी।
मेरे साथ वीडी शर्मा जी है। सर आपको बहुत बहुत बधाई, आप खजुराहो से एक बार फिर जो है प्रत्याशी बने हैं।
कैमरामैन दीपक के साथ शैलेंद्र चौहान, News18 भोपाल।
खजुराहो की जनता की सेवा करने के एक बार फिर।
पांच सीटें अभी होल्ड है और ये जो इस वक्त आप देख रहे हैं ऊपर जो जानकारी, इसी में सारा सार है। एक एक सीट को हम कोशिश करेंगे एक एक सीट को डिकोड करने की, आ, मुख्य सीटों को डिकोड करने की, समझेंगे कहां अगर किसी का पत्ता कट गया तो दरअसल क्यों कट गया है, अगर किसी को मौका मिला है तो क्यों मिला है। हैरानी वाली बात यह भी कि जिन्होंने विधानसभा चुनाव में जिन्हें हार मिली, जिनकी कामयाबी का रेशियो डाउन हुआ, उन्हें भी मौका दे दिया गया। यह भी बड़े दिलचस्प बात है। दोनों ही राज्यों में इस तरह के दिलचस्प समीकरण हैं और हमारे वरिष्ठ सहयोगी जुड़ेंगे, वरिष्ठ पत्रकार जुड़ेंगे जो बारीक लकीरों पर ध्यान रखते हैं, उनसे भी हम ये जानकारी लेंगे। पत्रकार भी हमारे साथ जुड़ेंगे। और क्यों दरअसल ये दरअसल स्थितियां इस तरह की क्यों रही, आ, हमारे साथ आपको नजर आ रहे होंगे हमारे तमाम सहयोगी। सबसे पहले तो जो हमारे न्यूज एडिटर अभिषेक शुक्ल, वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आ, इसके अलावा सुशील आपको नजर आ रहे होंगे, ग्वालियर चंबल को डिकोड करेंगे। गरियाबंद से शेख इमरान जुड़े हुए हैं। शैलेंद्र, लगातार उनकी नजर बनी हुई है। शैलेंद्र आज भी जब जानकारी दे रहे थे छह बजे के पहले तक, उन्होंने कहा था कि ये ये होगा और देखिए लगभग लगभग उसी तरह की स्थितियां हो रही हैं। पर पहले हम चलेंगे Chhattisgarh आ, समझने के लिए। अभिषेक जब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, क्योंकि आ, आ, बड़े चौंकाने वाले नाम हैं। एक एक सीट को डिकोड करने का तो वक्त हालांकि थोड़ा कम है। कोरबा से सरोज पांडे को मौका और रायपुर से बृजमोहन अग्रवाल को lok sabha की जिम्मेदारी, इसे जरा डिकोड करें प्लीज। जी
बिल्कुल ललित, ये वाकई, हालांकि सरोज पांडे का नाम तो चर्चा में था कोरबा से, और उसके पीछे शायद एक वजह ये होगी कि ज्योत्सना महंत का वहां से चुनाव लड़ना तय माना जा रहा है।
हाँ,
सांसद है, पिछली बार 2019 में वहां से जीती थी। बृजमोहन अग्रवाल जरूर चौंकाने वाला नाम यहाँ पर है। हमारे साथ शशांक शर्मा जी हैं, वरिष्ठ विश्लेषक हैं। शशांक जी, 11 सीटों के नाम आ चुके हैं और शुरुआत अगर हम दो सीटों से करें, सबसे पहले जो बड़े दिग्गज नेता भी हैं सरोज पांडे और बृजमोहन अग्रवाल। बृजमोहन अग्रवाल को टिकट मिलना ये भी चौंका रहा है और सरोज पांडे को टिकट मिला लेकिन कोरबा से, आपको क्या लग रहा है?
देखिए, सरोज पांडे जी का जहाँ तक सवाल है तो विधानसभा के चुनाव के तत्काल बाद ये तय हो गया था कि राज्यसभा का समय जब उनका समाप्त होगा कार्यकाल, तो केंद्र ने बार बार कहा था कि जो राज्यसभा के सांसद हैं उनको lok sabha से लड़वाया जाएगा, तो उनका lok sabha चुनाव लड़ना लगभग तय था। लेकिन हम लोगों को भी बात थोड़ी अटपटी लगी जब उनको वहाँ का प्रभारी बनाया गया।
तो वहाँ हमको उम्मीद तो थी कि कोरबा से सबसे बड़ा नाम जो उभर कर आ रहा था वो सरोज पांडे जी का आ रहा था। वो भी आश्चर्य की बात हमारे लिए नहीं है। दूसरा, विधानसभा चुनाव के बाद जिस तरह से दिग्गज पूर्व मंत्री लोग जीत कर आए और उनमें से कुछ मंत्री बने और कुछ मंत्री नहीं बने, तो पिछले दो तीन वर्षों से, बल्कि पाँच वर्ष से कोविड के कारण थोड़ा सा वो डिले हो गया, लेकिन एक रीशफलिंग का जो है वो ऐसा चल रहा था जैसे मध्य प्रदेश में हुआ था, कुछ स्थानीय नेताओं को केंद्र में ले गए थे और अभी विधानसभा चुनाव में कुछ सांसदों को राज्य में विधानसभा का चुनाव लड़वाया गया। तो ये उम्मीद तो हम कर रहे थे कि कम से कम एक दो बड़े नेता, बड़े नाम जिनको विधानसभा में जीत भी मिली है, वो संभव है कि लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं। तो बृजमोहन जी का नाम कुछ दिनों से तो लगातार बहुत गंभीरता से चल रहा था और चूंकि बहुत वरिष्ठ नेता हैं, उनका जो, उनकी जो योग्यता है या उनका जो अनुभव है, पार्टी चाहती है कि केंद्र में उन अनुभव का लाभ लें, तो शायद इसलिए उनको मौका दिया गया है।
जी।
लेकिन जैसा आप कह रहे हैं कि चौंकाने वाला, आ, मैं ऐसा मानता हूं कि ये दोनों ही नाम चौंकाने वाले नहीं हैं।
जी।
चौंकाने वाले जरूर कुछ नाम हैं, जिसमें महेश कश्यप का नाम चौंकाने वाला है, क्योंकि मुझे लगता है कि किसी भी सर्वे में उनका नाम नहीं आया था।
जी।
कमलेश जांगड़े का नाम बड़ा चौंकाने वाला है। ये दोनों ऐसे हैं जो केवल सरपंच रहे हैं और पार्टी के जिला स्तर और मंडल स्तर के कार्यकर्ता थे। तो जो मोदी शाह की जोड़ी जो केंद्र में जो एक चौंकाती है जिसको हम कहते हैं, वो चौंकाने वाले ये दो बड़े नाम जरूर हैं।
रायगढ़ से राठिया जी का नाम, वो भी पंचायत, तो क्या आपको लग रहा है कि पंचायत स्तर का ध्यान रखा गया, बैकग्राउंड में कम से कम पंचायत स्तर पर कोई ना कोई पद या चुनाव लड़े हों?
अभिषेक जी देखिए, अगर हम पंचायत स्तर की राजनीति को बुनियादी मानते हैं, हमारे यहाँ जो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है उसकी गंभीरता कब बढ़ेगी किसी राजनीतिक पार्टी में, मैं ऐसा मानता हूँ कि बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो अपने आप को कलफदार कुर्ता पैजामा पहनकर बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमकर अपने आप को नेता तो बड़ा मानते हैं, लेकिन वो सरपंच, पंच और यहाँ तक कि जनपद जिला पंचायत के चुनाव भी नहीं लड़े होते हैं। मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी में एक विचार ये चल रहा है कि जो निचले स्तर से जो जनप्रतिनिधि चुनकर आ रहे हैं, ऐसे लोगों को बढ़ावा दिया जाए।
ठीक ठीक ठीक, अगर हाँ,
ये राजनेताओं को बढ़ावा देना उसके पीछे की मंशा नहीं है, पीछे की मंशा है कि ये जो स्तर के जो शहरी और नगरीय और पंचायती ग्राम स्तर पे होते हैं, वो जो है उसके लिए राजनेता गंभीर हों।
चल
तो जो राजनीति करना चाहते हैं उनकी शुरुआत पंचायत।
चलिए मैं मैं आपको रोकना चाह रहा हूं, अगर वक्त बचेगा तो थोड़ी चर्चा चिंतामणि को लेकर भी की जाएगी। शेख इमरान हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शेख इमरान, क्या जानकारी आपके पास?
देखिए, महासमुंद लोकसभा सीट की अगर बात करें तो यहाँ 2019 में जो चुनकर आए थे सांसद के तौर पर चुन्नीलाल साहू, इनका टिकट काट दिया गया है और इनका टिकट काटकर अब रूप कुमारी चौधरी पर दाव खेला गया है BJP. आज जबकि बता दें कि रूप कुमार चौधरी 2013 में वो विधायक चुनकर आई थी लोकसभा में बसना विधानसभा क्षेत्र से, और वे संसदीय सचिव भी रही हैं, BJP के कई जिम्मेदारी पद पर रही हैं और रूप कुमार चौधरी पर इस बार दाव खेला गया है और उन्हें प्रत्याशी बनाया गया है।
ठीक
जबकि चुन्नीलाल साहू जो है वो 2019 में जब सांसद के में उन्हें चुना गया तब ये कयास उन लगाया जा रहा था कि पुनः उन्हें टिकट दिया जाएगा, लेकिन उनका टिकट काट दिया गया है और रूप कुमार चौधरी इस बार लोकसभा चुनाव की चुनाव लड़ेंगी।
ठीक ठीक,
जी ललित।
बिल्कुल बिल्कुल। कैलाश कश्यप हमारे साथ जांजगीर चांपा से जुड़े हुए हमारे सहयोगी हैं। कैलाश, आपके पास मैं आना चाहूंगा, क्या जानकारियां, आ, क्या अपडेट कैलाश?
जी, जांजगीर में अनारक्षित सीट पर महिला प्रत्याशी को पुनः चुना गया है और इस बार आ, महिला नेत्री जो है कमलेश जांगड़े जी हैं, जो दो बार पूर्व में सरपंच यहाँ बन चुके हैं और उनको मौका मिला है। चूँकि जांजगीर चांपा लोकसभा क्षेत्र में आठ विधानसभा है और कम टिकट दिया गया है भाजपा ने, इस बार बड़ा मौका मिला है इनको और निश्चित रूप से गांव में खुशी का माहौल है। साथ में हमारे महिला प्रत्याशी यहाँ मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं कि किस तरह की यहाँ माहौल है और लोगों में खुशी है।
जी, बातचीत करें उनसे, बातचीत करें, जल्दी जल्दी करें।
इस लोकसभा सीट में कैसे प्रत्याशी बनी और कैसे कैसे संघर्ष की, चूंकि एक महिला नेत्री और BJP ने आपको बड़ा मौका दिया है।
मैं सबसे पहले अपने राष्ट्रीय नेतृत्व को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी को, अमित शाह जी को, JP Nadda जी को, मेरे सभी वरिष्ठों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। हमारे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी को और हमारे रमन सिंह जी को, किरण देव जी को, पवन साय जी को, सभी वरिष्ठ हैं, उन सभी को मैं अपने ज़िले के सभी वरिष्ठों को सबको बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि मुझ जैसे छोटे से कार्यकर्ता के ऊपर में विश्वास जताया है।
किन मुद्दों को लेकर मैदान में रहेंगी?
जी, आपका मुख्य मुद्दा क्या रहेगा चुनाव में, चूंकि मोदी फैक्टर तो काफी हावी है और आपके क्षेत्रीय मुद्दा क्या रहेगी?
हमारे मोदी सबका साथ सबका विकास, हम सभी का भी प्रधानमंत्री आवास जो रुका था उसको हम लोग पूरा करेंगे। अभी किसान निधि है उसको एक मुश्त देंगे। महता, महतारी वंदन जो योजना हमारे मोदी जी लेके आए हैं उसको हम के युवाओं के लिए, किसान के लिए, सभी के लिए कुछ ना कुछ योजना है, उन सब योजनाओं को हम ज़मीनी स्तर से करेंगे।
ठीक ठीक
जी, चूंकि जांजगीर चांपा लोकसभा में आठ विधानसभा है, आठों विधानसभा का दौरा किस किस तरह से करेंगे और चूंकि आठों विधानसभा को एक साधना बड़ी मेहनत की बात होगी।
पिछले बार भी हमारी नहीं थी, लेकिन हम हमारे सांसद हमारे जांजगीर लोकसभा सीट से जीत के गए थे और निश्चित भी निश्चित ही इस बार भी हम 11 के 11 लोकसभा सीट को जीत के जाएंगे।
चलिए, ठीक,
पिछले बार हमारी Chhattisgarh में सरकार नहीं थी, लेकिन फिर भी हमारे
चलिए कैलाश, वक्त की कमी, आप, आप उनसे चर्चा कर सकते हैं और खुद जो प्रत्याशी हैं वो हमारे साथ जुड़े हुए, उनके नाम का ऐलान हुआ है, जांगड़े।
गए थे जीत के।
शैलेंद्र लगातार हमारे साथ बने हुए हैं अब, लेकिन और सुशील भी लगातार बने हुए हैं। सुशील, किस तरह के अपडेट, हालांकि जो लगातार दिखाया जा रहा था वैसा ही हुआ। हाँ, केपी यादव का पत्ता कट हुआ। सुशील,
आ, बिल्कुल सही बात है। देखिए, ग्वालियर चंबल अंचल में जैसा कि उम्मीद जताई जा रही थी, उम्मीद के मुताबिक ही यहाँ टिकट का वितरण हुआ है। बात अगर करें तो दो लोकसभा सीट जो चंबल अंचल की, वहां से टिकट काटे गए हैं। ग्वालियर से सांसद विवेक शेजवलकर टिकट, टिकट, टिकट काटा गया है। इसके अलावा गुना से केपी यादव का टिकट काटा गया है।
ठीक।
हालांकि केपी यादव का टिकट कटना एक चौंकाने वाला है, लेकिन निश्चित तौर पर कहीं तय माना जा रहा था। ऐसे में ग्वालियर और गुना दोनों में से एक लोकसभा सीट पर उनका चुनाव लड़ना तय था। ऐसे में उन्होंने अपनी परंपरागत सीट जो गुना थी, उसी गुना लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने की इच्छा जताई थी और यही वजह है कि आलाकमान ने उन्हें गुना से मौका दिया और इसीलिए केपी यादव का टिकट यहाँ से bjp ने काटा है और भिंड से संध्या राय को वापस रिपीट किया है।
ठीक, ठीक,
इसके अलावा मुरैना जो सीट खाली हुई है नरेंद्र सिंह तोमर के, तो उनके जो खास समर्थक रहे हैं शिवमंगल सिंह तोमर, उनको यहाँ चुनाव मैदान में उतारा है।
ठीक, ठीक,
तो कुल मिलाकर दो टिकट बदले गए हैं और एक टिकट जो है विधानसभा चुनाव लड़ने के चलते।
ठीक। चलिए, मैं मैं आपको रोक रहा हूं, सत्यप्रकाश जी के पास हम जाएंगे, बहुत देर से वो लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हालांकि लंबे वक्त से जुड़े हुए हैं, वो डिकोड भी कर रहे थे। आ, थोड़ा और गहराई में सत्यप्रकाश जी के सहारे हम उतरने की कोशिश करेंगे। पांच सीटें होल्ड, चिंता छिंदवाड़ा की तो समझ आती है, बाकी जगह क्या स्थितियां हैं? कहीं ऐसा तो नहीं कि बीमारों की संख्या अनार से ज्यादा हो चली है, यह भी एक बड़ी वजह है। जी सत्यप्रकाश जी,
साफ सुथरी बात है। देखिए, छिंदवाड़ा की चिंता का आपने एक फ्रेज पर यूज किया है। देखिए, छिंदवाड़ा जब 2019 में राजस्थान का पूरा किला ढह गया congress का, जबकि सत्ता थी, लेकिन Madhya Pradesh में 29 में से एक सीट छिंदवाड़ा बचती है, वो कमलनाथ के होल्ड वाली सीट मानी जाती है। तो उस पर तो गहन मंथन, हालांकि ये अभी तक जो, जो नाम चल रहे थे, शिवराज सिंह चौहान का सबसे बड़ा नाम माना जा रहा था कि वहां से उनको उतारा जा सकता है, उनको उनकी मन, मन माफिक सीट, उनकी मुफीद सीट विदिशा से उतार दिया गया। लेकिन आपने एक चीज कही कि उन पांच में चार को छोड़ देते, एक को छोड़ते हैं तो चार जो सीट बची उसमें सबसे हॉट सीट कोई है तो वो इंदौर है, क्योंकि इंदौर से कैलाश विजयवर्गीय जैसा नाम भी आता है।
आप मुझे ताई और भाई की याद दिला रहे हैं, क्या याद करना चाहिए?
हाँ,
<laughs>
तो एक्चुअली इंदौर को होल्ड करना इन पांचों में मुझे लगता है सबसे जबरदस्त माना जा सकता है, क्योंकि इंदौर, देखिए, Kailash Vijayvargiya was one of the most contenders for CM post in Madhya Pradesh in recently concluded elections.
जी। ठीक, हाँ हाँ।
इसके बावजूद भी वो नहीं बन पाए, उनको कैबिनेट मंत्री से संतुष्टि करनी पड़ी, उनके बेटे का टिकट कटा।
<laughs>
यहां एक आश्चर्य की बात देखिए, आपने देखा नागर सिंह चौहान कैबिनेट मंत्री हैं Madhya Pradesh में, उनकी वाइफ को टिकट दिया गया है।
जी।
तो क्या इसमें एक चीज सामने आ रही है कि शायद कैलाश विजयवर्गीय अपने बेटे को टिकट दिलाने में कामयाब तो नहीं हो रहे हैं? क्योंकि जब एक पति पत्नी को टिकट मिल सकता है तो क्या हो सकता है कि इस कारण कहीं ना कहीं सेंट्रल लीडरशिप ने उस टिकट को अभी होल्ड किया हो।
जी, हाँ, हालांकि नागर नागर पर आरोपों का भी एक जिक्र हो रहा है।
एक चीज।
मैं आऊंगा आपके पास, कोशिश यही है कि मैं आपसे एक जरूरी सवाल और ले सकूं। शैलेंद्र लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। शैलेंद्र, कौन सा नाम चौंकाता है और कौन सा बहुत सहज आपको लगता है? इन सब के बीच अगर कोई क्विक रिएक्शन congress का मिला हो तो शैलेंद्र प्लीज।
वाली बात तो लगभग जो नाम थे वो सभी साफ थे, ये बड़े चेहरे। भोपाल से आलोक शर्मा का नाम भी एक चौंकाने वाला ही है, लेकिन News18 ने पहले ही बता दिया था सूची आने के पहले कि भोपाल से आलोक शर्मा ही होंगे प्रत्याशी। इसके अलावा विदिशा से शिवराज सिंह चौहान का नाम लगभग तय था। खजुराहो की बात करें वीडी शर्मा हो, लेकिन अगर चौंकाने वाले नाम की नहीं बात की तो नरोत्तम मिश्रा, नरोत्तम मिश्रा बहुत दो जगह से दावेदारी कर रहे थे, ग्वालियर से और एक भोपाल से। उनका नाम नहीं होना चौंकाने वाला है, क्योंकि अब उनकी भविष्य की राजनीति क्या होगी ये एक बड़ी दिलचस्प देखना होगा कि उन्हें अब क्या जिम्मेदारी मिलती है संगठन में, क्योंकि वो अमित शाह के काफ़ी नज़दीकी नेता माने जाते हैं। इसी तरह अगर बात करें तो देखा जाए तो महिला चेहरों की बात हो रही थी तो संध्या राय को रिपीट किया गया। सागर से लता वानखेड़े, लता वानखेड़े करीब 10 साल पहले महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष रही हैं और अब उन्हें मौका मिला है।
ठीक
काफ़ी समय से वो प्रयासरत थी और उन्हें 2-3 चुनाव के इंतजार के बाद टिकट मिला है। सागर में कई कद्दावर दावेदार थे, वहां से राज बहादुर का टिकट काटा तो वहां एक नया चेहरा पार्टी ने दिया है। तो कहीं ना कहीं देखने में आ रहा है कि संगठन के लोग, जैसे कि होशंगाबाद सबसे चौंकाने वाला एक और चेहरा है दर्शन सिंह चौधरी, ये एक मध्य प्रदेश किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, विशुद्ध किसान नेता है और जमीनी नेता है, ये सामान्य कार्यकर्ता है।
जी, जी
इन्हें होशंगाबाद से पार्टी ने टिकट दिया, जबकि यहाँ से राजेश शर्मा जैसे और कई बड़े चेहरे दावेदार थे।
हाँ,
तो कई ऐसे चेहरे भी हैं जिन्हें कार्यकर्ता है और उन्हें बड़ा टिकट, जैसे भारत सिंह कुशवाहा विधानसभा चुनाव आ रहे, लेकिन उन्हें ग्वालियर से ओबीसी फैक्टर की वजह से टिकट दे दिया गया।
ठीक ठीक ठीक। आप, आपने बड़ी अच्छी बात याद दिलाई। नरोत्तम मिश्रा 2020 में इसी तरह चर्चाएं हो रही थी, उन्होंने congress के लिए कहा था हमको किसके गम ने मारा, ये कहानी फिर सही। उसी की आगे की लाइन है नाम आएगा तुम्हारा, ये कहानी फिर सही। मैं पिछले दो विधानसभा चुनाव और एक उपचुनाव का जिक्र कर रहा हूं। वापस चलेंगे, अभिषेक लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। अभिषेक, चिंतामणि ये जब नाम आता है तो क्या ये तभी तय कर लिया होगा जब सो कॉल्ड घर वापसी हो रही थी, क्या तभी तय हुआ होगा? एक बात और भी है कि चिंतामणि का नाम किसी एफआईआर में भी है, मैं उस याद नहीं कर पा रहा हूं, पर वो एफआईआर में भी उनका नाम है। जी प्लीज।
चिंतामणि महाराज, जहां तक बात उनके नाम की है तो पहला कारण तो ये है कि एक बड़ा अनुयायी वर्ग उनके साथ है।
जी।
गहिरा गुरु के यहाँ पर बेटे हैं और स्वाभाविक सी बात है एक बड़ा वर्ग होता है यहाँ पर जो उनके साथ जाता है। इसी आधार पर विधानसभा में भी टिकट मिलती रही। और शशांक जी, चिंतामणि महाराज का नाम क्या वाकई विधानसभा में जब उनकी वापसी हुई थी तभी तय हो गया था या और कोई समीकरण?
देखिए, चिंतामणि महाराज भाजपा के लिए एक ऐसे महापुरुष के पुत्र हैं जो संघ हो या भाजपा हो, उनके लिए बहुत एक सम्मानित व्यक्ति हैं। चिंतामणि महाराज के लिए भी एक अनुकूल स्थान अगर राजनीतिक दृष्टि से देखेंगे तो भाजपा ही है। ठीक है, किसी कारण वो पहले विधायक भी रहे हैं, किसी कारण वो नाराज़ हुए और congress में चले गए, वो मुझे लगता है कि थोड़ा अल्पकाल उनका प्रवास था। वापस अगर आ गए हैं तो चिंतामणि महाराज जैसे बड़े नाम का अगर हम एक राजनीतिक उसका लाभ अगर लेना चाहें तो उनको टिकट देना मुझे लगता है कि स्वाभाविक भी था। दूसरी क्या होता है अभिषेक जी कि कई बार आपके जो टिकट के दावेदार होते हैं उनमें भी कई ऐसे उलझन होते हैं जिनका निराकरण एक ऐसे नाम से हो जाता है जिसको लेकर सब लोग सह, सहमत हो जाते हैं सर्वसम्मति से। तो चिंतामणि महाराज सरगुजा में एक ऐसा नाम है जिनके जिनकी घोषणा के बाद एक सर्वसम्मति आसानी से बन जाती है।
उसके अलावा और कुछ है और नाम है, संतोष पांडे का नाम रिपीट वहां पर किया गया है। ऐसा कयास लगाया जा रहा था कि डॉक्टर रमन सिंह या उनके बेटे को वहां से टिकट मिल सकती है, रिपीट किया गया है।
देखिए, मैं ऐसा मानता हूं कि जो केंद्र में सरकार और पार्टी जिस तरह से चीज़ों को आकलन कर रही है उसमें बहुत सारे उसके तत्व हैं और उनको बाकायदा पॉइंट दिए जाते हैं। अभी आपको याद होगा कि नमो ऐप चल रहा है, उसमें आपको पॉइंट मिलता है। तो ऐसे ही एक सांसद का भी एक निरंतर मूल्यांकन होता है। उस मूल्यांकन में अगर आप देखेंगे तो ये पहली बात तो ये कि संतोष पांडे विशुद्ध संगठन के व्यक्ति हैं। दूसरा जो वो मूल्यांकन हुआ है सांसदों का, उसमें संतोष पांडे जी की स्थिति बहुत बेहतर बनाई गई है। भले ही उनके खुद के लोकसभा में पांच सीटें, राजनांदगांव लोकसभा में पांच सीटें पिछले विधानसभा में भाजपा हार गई है, उसके बावजूद भी संतोष पांडे पर विश्वास व्यक्त करने का मतलब है कि व्यक्तिगत तौर पर संतोष पांडे का एक सांसद के तौर पर प्रदर्शन अच्छा रहा है।
अगर ओवरऑल 11 सीटों पर हम नजर डालें तो आपको क्या लगता है फोकस किस पे रहा है? जिताऊ उम्मीदवार, जातिगत समीकरण या फिर और कुछ तीन महिलाओं को देकर किसको साधने की कोशिश, क्या सारे लोगों को खुश करने की भी कोशिश हुई है या फिर सिर्फ जीतना वाले उम्मीदवार को फोकस किया गया?
देखिए अभिषेक जी, ये जो दोनों बात आप कह रहे हैं, मुझे लगता है कि एक तो बहुत स्वाभाविक पहली बात।
चलिए मैं मैं आपको रोक रहा हूं, वक्त की दरअसल थोड़ी कमी है। तमाम लोग हमारे साथ इसी तरह बने हुए, एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं।